नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज आश्विन कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि उदया तिथि है। सप्तमी तिथि आज दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट तक समाप्त तक रहेगी। उसके बाद अपराह्न के समय में अष्टमी तिथि होगी। अतः आज अष्टमी तिथि वालों का श्राद्ध किया जाएगा। आज देर रात एक बजकर सत्ताईस मिनट तक व्यतिपात योग रहेगा। साथ ही आज रात नौ बजकर चौवन मिनट तक मृगशिरा नक्षत्र रहेगा। आज सोलह दिवसीय माता महालक्ष्मी व्रत संपूर्ण होगा। इसके अलावा आज कालाष्टमी व्रत और अष्टका श्राद्ध भी है। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग छब्बीस सितंबर को सुबह पाँच बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग छब्बीस सितंबर को पूरा दिन और पूरी रात रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त अगले महीने तीन अक्टूबर की सुबह छः बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त अगले महीने छः अक्टूबर की सुबह छः बजकर सत्रह मिनट से सुबह सात बजकर पचास मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त अगले महीने तीन अक्टूबर की सुबह छः बजकर पंद्रह मिनट से सुबह सात बजकर बाईस मिनट तक और एक बार फिर सुबह नौ बजकर बयालीस मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त अगले महीने तीन अक्टूबर की सुबह छः बजकर पैंतालीस मिनट से सुबह सात बजकर बावन मिनट तक और एक बार फिर सुबह दस बजकर बारह मिनट से शाम चार बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। सीजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त अगले महीने दो अक्टूबर की रात बारह बजकर अट्ठाईस मिनट से अगली सुबह छः बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त अगले महीने ग्यारह अक्टूबर की सुबह छः बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर सात मिनट तक रहेगा।
मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए। अब अच्छा मुहूर्त अगले महीने तीन अक्टूबर की सुबह छः बजकर पंद्रह मिनट से सुबह सात बजकर बाईस मिनट तक और एक बार फिर सुबह नौ बजकर बयालीस मिनट से दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं बन रहा है। अब यह अशुभ समय अट्ठाईस सितंबर की सुबह आठ बजकर पैंतीस मिनट पर होगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन कर्क, सिंह, धनु और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के बारह मिनट पहले और बारह मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा दोपहर बाद तीन बजकर चौदह मिनट से शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट तक। मुंबई दोपहर बाद तीन बजकर बत्तीस मिनट से शाम पाँच बजकर दो मिनट तक। चंडीगढ़ दोपहर बाद तीन बजकर पंद्रह मिनट से शाम चार बजकर छियालीस मिनट तक। लखनऊ दोपहर दो बजकर उनसठ मिनट से शाम चार बजकर तीस मिनट तक। भोपाल दोपहर बाद तीन बजकर तेरह मिनट से शाम चार बजकर चौवालीस मिनट तक। कोलकाता दोपहर दो बजकर तीस मिनट से शाम चार बजे तक। अहमदाबाद दोपहर बाद तीन बजकर बत्तीस मिनट से शाम पाँच बजकर तीन मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज दोपहर बाद तीन बजकर दो मिनट से शाम चार बजकर तैंतीस मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है दक्षिण पश्चिम। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए शानदार रहने वाला है। आज निजी जीवन में सकारात्मकता लाने की कोशिश करेंगे और इसके लिए आप किसी महापुरुष का अनुसरण करेंगे। आपकी ज़्यादातर योजनाएं पूरी हो सकती हैं। आज लोगों से मिलने और बात करने में खुशी महसूस करेंगे। आज अन्य गतिविधियों की वजह से आपके व्यक्तिगत काम बीच में अटक सकते हैं, लेकिन चिंता न करें, कुछ समय में सब ठीक हो जाएगा। पारिवारिक सदस्यों का सहयोग बना रहेगा। आपका दाम्पत्य जीवन सौहार्द से भरा रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है सिक्स।
वृष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा। परिवार को अधिक समय न दे पाने से परिवार की नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है। आज अपने व्यक्तिगत काम की ओर आप उचित ध्यान दे पाएंगे। आपका काम धंधा भी अच्छा चलेगा। आज आप पुराने दोस्तों से मिलने की कोशिश करेंगे। आज आपके मदद की ज़रूरत के समय कोई ऐसा व्यक्ति आपकी मदद करेगा जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। आपके पॉजिटिव नज़रिए से जरूरी काम पूरे होंगे और काम निपटाने के नए तरीके भी आपको मिल सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है गोल्डन और लकी नंबर है सिक्स। मिथुन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए शुभ रहने वाला है। किसी काम के लिए आज आप कई बड़े फैसले ले सकते हैं। कारोबार में कुछ न कुछ चुनौतियां रहेंगी, हालांकि आपकी मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम भी मिलेंगे। रुकी हुई पेमेंट मिलने से आर्थिक पक्ष सामान्य रहेगा। लवमेट एक दूसरे के लिए उचित सामंजस्य और सहयोग की भावना रखें। आज आपका अधिकारियों से व्यवहार अच्छा रहेगा। आज आप कुछ जरूरी काम टाल भी सकते हैं। जायदाद से जुड़े कामकाज में सावधानी रखने की जरूरत है। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है पाँच। कर्क राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। घर के कामों में आपका पैसा लग सकता है। कोई भी फैसला शांति से लें। आज बातचीत करने में मधुरता रखें तो आपके लिए अच्छा है। आज आपके किसी उच्च अधिकारी से मुलाकात के योग बन रहे हैं। आपका कोई नया काम शुरू हो सकता है। अगर किसी वजह से स्ट्रेस बना हुआ है तो आपको मानसिक सुकून मिलेगा। आज व्यक्तिगत व्यस्तता के बाद भी कुछ समय वरिष्ठ और अनुभवी लोगों के साथ बिताएंगे। आज आपको नई जानकारी कई नई जानकारियां मिलेंगी। आज आप नई चीज़ें सीखेंगे। दाम्पत्य जीवन में खुशहाली होगी। लेखन के क्षेत्र से जुड़े लोगों को कोई खुशखबरी मिलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है नाइन। सिंह राशि वालों, आज आपका दिन खुशियों से भरा रहेगा। आज स्टूडेंट अपनी योग्यता से कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल कर सकते हैं। पारिवारिक और व्यावसायिक गतिविधियों में संतुलन बना रहेगा। किसी भी काम को जल्दी पूरा करने की सोच रखें। बच्चे की गलती से निराशा हो सकती है। आवेश में आने के बजाय सहजता से मामला सुलझाने की कोशिश करें। अगर किसी विशेष संस्था से जुड़े हैं तो उससे संबंधित गतिविधियों में अपना योगदान अवश्य दें। इससे आपको सुकून मिलेगा और मान सम्मान भी बढ़ेगा। बाहर की मसालेदार चीज़ों को खाने से बचें। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है आठ।
कन्या राशि वालों, आज का दिन आपके लिए खास होने वाला है। आपके व्यवहार में विनम्रता और लचीलापन ही आपको सम्मान दिलाएगा। पारिवारिक संबंधों में गहराई और अपनापन आपको महसूस हो सकता है। आज किसी समारोह के होने के कारण से आपकी जिम्मेदारी बढ़ सकती है, जिसे आप बखूबी पूरा भी करेंगे। आपके पास बहुत सी जिम्मेदारियां हो सकती हैं, आपकी व्यस्तता बढ़ सकती है। धैर्य से काम लेंगे तो काम में आसानी होगी। जीवन साथी के साथ आपके रिश्तों में मधुरता बरकरार रहेगी। आज आपकी सकारात्मक सोच आपके लिए हितकर साबित होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है पाँच। तुला राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बेहतर रहने वाला है। कोई बुजुर्ग या वरिष्ठ व्यक्ति आपको सही सलाह दे सकता है। व्यवस्थित दिनचर्या रहने से मानसिक और शारीरिक रूप से आप तनावमुक्त महसूस करेंगे। कोई पारिवा-, किसी पारिवारिक समस्या का समाधान मिलेगा, जिससे आप अपनी अन्य गतिविधियों पर भी ध्यान दे पाएंगे। सामाजिक गतिविधियों में भी अपना योगदान अवश्य दें। आज आपकी आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। आपको अपने व्यवहार पर कंट्रोल करना पड़ेगा। कोई दोस्त या परिचित अपने काम से आपको काफ़ी समय तक बिजी रख सकता है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है नाइन। वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। अगर आप कोई विशेष निर्णय लेने जा रहे हैं तो उससे संबंधित पूरी जानकारी अवश्य हासिल कर लें, इससे आपको सफलता मिलेगी। किसी सराहनीय कार्य की वजह से समाज में मान सम्मान मिलेगा। किसी भी काम में बहुत अधिक सोच विचार करने और उसमें समय लगाने से आपकी कार्यक्षमता कम हो सकती है। आज जरूरी काम के संबंध में के बारे में विचार करेंगे और योजना बनाएंगे। आपकी योजनाएं सफल होने के योग हैं। परिवार से जुड़ी कोई परेशानी भी खत्म होने के योग हैं। आज दूसरों की ज़रूरतों और भावनाओं को लेकर आप सेंसिटिव भी हो सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है एक। धनु राशि वालों, आज का दिन आपके लिए खुशहाल रहने वाला है। आज आपका दिन दोस्तों और परिवार के साथ बीतेगा। आपको कोई बड़ा काम निपटाने की जिम्मेदारी मिल सकती है, जिसे पूरा करने के लिए पूरा करने से आपको खुशी होगी। आज अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित रखना आपके व्यक्तिगत और स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में सहायक रहेगा। बच्चों के भविष्य को लेकर चल रही प्लानिंग को साकार करने का अवसर मिलेगा। आय के साधनों में भी मजबूती आएगी। आज कामकाज ज़्यादा रहेगा, जिसकी वजह से आपको खुद के लिए समय निकाल पाना मुश्किल होगा, लेकिन काम समय से पूरा होने से आपको खुशी भी होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ऑरेंज और लकी नंबर है दो।
मकर राशि वालों, आज का दिन आपके लिए व्यस्तता से भरा हो सकता है। गृहस्थ जीवन की जिम्मेदारियों को निभाने का पूरा प्रयास करेंगे। आज कारोबारी व्यवस्था बेहतर बनी रहेगी और किसी वरिष्ठ सदस्य के मार्गदर्शन में कोई महत्वपूर्ण कार्य पूरा होगा। नौकरी में अपना प्रोजेक्ट बेहतर तरीके से पूरा करने से अधिकारियों के बीच सराहना होगी। परिवार में धार्मिक आयोजन के योग बन रहे हैं। आज आप जबरदस्ती किसी पर अपना काम या विचार थोपने की कोशिश ना करें। आज किसी के साथ बहस में न फंसें। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है दो। कुंभ राशि वालों, आज आपका दिन शानदार रहेगा। आज जिम्मेदारियों को अच्छी तरह निपटाने में आप बहुत हद तक सफल रहेंगे। किसी भी काम में फोकस रहना बहुत जरूरी है। आज जल्दबाजी और लापरवाही में लिए गए निर्णय गलत हो सकते हैं। आज आप मान सम्मान को लेकर ज़्यादा सजग रहेंगे। आज संकोच में अतिरिक्त कार्यभार अपने ऊपर न लें। धैर्य और विनम्रता बनाए रखें। आज आपको नए इनकम सोर्सेज मिल सकते हैं। आज आपका बिजनेस अच्छा रहेगा। क्रिएटिव वर्क में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपके रिश्तों में नई चेतना का संचार होगा। नए लक्ष्य को निर्धारित करने के लिए आज का दिन शुभ है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्राउन और लकी नंबर है एक। मीन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए सुनहरा रहने वाला है। आज आपको कुछ ऐसा मिलेगा जिसकी आपको बहुत दिनों से ख्वाहिश थी। आज किसी इंपॉर्टेंट विषय में अपने से बड़े या किसी अनुभवी से सलाह लेकर ही आगे बढ़ने की कोशिश करें। मेहनत, धैर्य और समझदारी से काम निपटा लेंगे। आज आप खुद को लेकर कुछ नियम बनाएंगे और आपका कोई महत्वपूर्ण कार्य योजना के मुताबिक पूरा हो जाएगा। इससे आपको सुकून मिलेगा। आज आपको करियर में मेहनत के अनुसार सफलता मिलेगी। आज आप घरेलू जरूरत की चीज़ों की खरीदारी कर सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है आठ। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो संभव हो तो आज स्वर्ण सहित चीनी दान करें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज साबुत मूंग की दाल खाएं तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक एक वालों, आज कारोबारी गतिविधियां व्यवस्थित रूप से चलती रहेंगी। बड़े अधिकारियों से आपको उचित सहयोग मिलेगा। मूलांक दो, आप अपने काम को योजनाबद्ध तरीके से पूरा करेंगे। इसके साथ ही बाहरी गतिविधियों और लोगों के साथ मेल मिलाप पर भी ध्यान देंगे।
मूलांक तीन, आज आप कुछ समय परिवार के लिए भी निकालेंगे, इससे आपसी तालमेल और अधिक बेहतर होगा। मूलांक चार, आज किसी अनुभवी व्यक्ति का मार्गदर्शन आपके लिए उपयोगी साबित होगा। मूलांक पाँच, आज अपने कार्य को गंभीरता से अंजाम दें, सहकर्मियों की गतिविधियों पर भी नजर रखेंगे। मूलांक छः, पारिवारिक वातावरण खुशनुमा बना रहेगा, मित्रों के साथ गेट टुगेदर का प्लान बन सकता है। मूलांक सात, आज मिले जुले प्रभाव वाला दिन रहेगा, परंतु आप हर परिस्थिति में सामंजस्य बनाकर रखेंगे। मूलांक आठ, आज किसी संबंधी या मित्र की समस्या के समाधान में मदद करने से खुशी होगी। मूलांक नौ, अगर किसी से कोई वादा किया है तो आज उसे अवश्य पूरा करेंगे। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे घर में धातु का कछुआ रखने के बारे में। घर में कछुआ रखना आयु और आत्मविश्वास में बढ़ोतरी करने वाला माना जाता है। अगर कोई नया काम करने में आप लो कॉन्फिडेंस फील करते हैं, जिसकी वजह से आपको असफलता का सामना करना पड़ रहा है, तो आज ही घर में धातु का कछुआ लाएं। कछुए को घर की ऐसी जगह पर रखें जहां पर आप सबसे ज़्यादा समय बिताते हैं। उस कछुए को पानी से भरे एक बड़े से कटोरे में डालकर रखें। किस दिशा में रखें ये भी बता देता हूं। अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए धातु के कछुए को उत्तर दिशा में रखें। कछुए को धन प्राप्ति का सूचक भी माना जाता है। यदि आपको धन संबंधी कोई परेशानी है तो क्रिस्टल का कछुआ लाकर अपने घर या ऑफिस में भी रख सकते हैं। वास्तुशास्त्र में ये थी चर्चा घर में धातु का कछुआ रखने के बारे में। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज आश्विन कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि, मंगलवार का दिन, सप्तमी तिथि आज दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद अष्टमी लग जाएगी। तो चूंकि अपराह्न में अष्टमी रहेगी इसलिए आज अष्टमी तिथि वालों का श्राद्ध किया जाएगा। याद हो कि षष्ठी और सप्तमी के श्राद्ध कल किए जा चुके हैं। तो आज उन लोगों का श्राद्ध किया जाएगा जिनका स्वर्गवास किसी भी महीने के कृष्ण या शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को हुआ हो। इस दिन श्राद्ध करने वाले व्यक्ति को महान यज्ञों के बराबर पुण्य फल मिलता है और वह श्रेष्ठ विचारों का धनी होता है। और अब बात करते हैं आज के दिन पड़ने वाले योग और नक्षत्र की। आज देर रात एक बजकर सत्ताईस मिनट तक व्यतिपात योग रहेगा। इस योग के दौरान कोई भी नया काम शुरू करना अच्छा नहीं माना जाता। इस योग के दौरान यदि आप किसी का भला करना भी चाहेंगे तो उसकी नज़र में आप ही बुरे बनते हैं। साथ ही आज रात नौ बजकर चौवन मिनट तक मृगशिरा नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित सत्ताईस नक्षत्रों में से मृगशिरा पांचवा नक्षत्र है। मृगशिरा का अर्थ है हिरन का सिर। इसी के आधार पर मृगशिरा नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह भी हिरन के सिर को ही माना जाता है। मृगशिरा नक्षत्र व्यक्ति की चंचल, कोमल, सौम्य और कल्पनाशील स्वभाव की विशेषताओं को प्रदर्शित करता है। इस नक्षत्र के प्रभाव में आने वाला जातक सुंदर, व्यवहार कुशल, सामाजिक और रचनात्मक होता है। हालांकि ये लोग थोड़े शर्मीले और संकोची स्वभाव के होते हैं, जिसके कारण इन्हें दूसरों के साथ घुलने मिलने में समय लगता है। इसके अलावा आपको बता दूं कि मृगशिरा नक्षत्र के पहले दो चरण वृष राशि में आते हैं, जबकि शेष दो चरण मिथुन राशि में आते हैं। लिहाजा मृगशिरा नक्षत्र का प्रभाव वृष और मिथुन राशि पर रहता है। मृगशिरा नक्षत्र के स्वामी मंगल हैं। साथ ही इस नक्षत्र का संबंध खैर के पेड़ से बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म मृगशिरा नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को मृगशिरा नक्षत्र के दौरान खैर के पेड़, जिससे पान में लगने वाला कत्था बनता है, उसकी उपासना करनी चाहिए। साथ ही इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आप खैर के पेड़ को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंचाएं। ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपका पारिवारिक जीवन खुशहाल बना रहेगा। तो ये थी आज व्यतिपात योग मृगशिरा नक्षत्र की चर्चा। और अब बात करेंगे आज के कालाष्टमी व्रत और अष्टका श्राद्ध के बारे में। आज कालाष्टमी है। जैसे कि आप जानते हैं कि हर महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को कालाष्टमी मनाई जाती है। कालाष्टमी के दिन भगवान शंकर के भैरव स्वरूप की उपासना की जाती है। दरअसल भैरव के दो रूप, भैरव के तीन रूप हैं, काल भैरव, स्वर्णाकर्षण भैरव और बटुक भैरव। आज के दिन इनमें से काल भैरव की उपासना की जाती है। कहते हैं आज के दिन भगवान शंकर के काल भैरव स्वरूप की उपासना करने से जीवन की सारी परेशानियां दूर होंगी और आपकी मनचाही मुरादें पूरी होंगी। और अब आज के दिन की सबसे महत्वपूर्ण बात, यानी माता महालक्ष्मी व्रत की। आपको याद दिला दूं कि सोलह दिवसीय माता महालक्ष्मी व्रत बीते ग्यारह सितंबर से शुरू हुए थे और आज के दिन शाम के समय देवी माँ के पूजन के साथ महालक्ष्मी व्रत संपूर्ण होगा। आज हम आपको महालक्ष्मी व्रत की पूरी समापन विधि समझा देते हैं, आप अच्छे से समझ लीजिए। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं आज के दिन महाता माता महालक्ष्मी व्रत की समापन विधि के बारे में। पहले तो ये जान लीजिए कि आज शाम को पूजा के समय आपको किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। पूजा के लिए दो सूप, सोलह मिट्टी के दिए, प्रसाद के लिए सफ़ेद बर्फी, फूलमाला, तारों को अर्घ देने के लिए यथेष्ट पात्र, सोलह गांठ वाला लाल धागा और सोलह चीज़ें। हर चीज़ सोलह की गिनती में होनी चाहिए, जैसे सोलह लौंग, सोलह इलायची या सोलह सुहाग के सामान। और अब बात करते हैं पूजा विधि के बारे में।
शाम को पूजा के लिए सबसे पहले अपने हाथ में सोलह गांठों वाला लाल धागा बांध लें, जो आपने व्रत के पहले दिन बांधा था। फिर माता महालक्ष्मी के आगे सोलह देसी घी के दीपक जलाएं और धूप दीप से देवी माँ की पूजा करें। साथ ही फूल चढ़ाइए, लेकिन ध्यान रहे देवी माँ को कभी भी हरसिंगार का फूल नहीं चढ़ाना चाहिए। महालक्ष्मी की पूजा में हरसिंगार का फूल निषिद्ध है। फिर एक सूप में सोलह चीज़ें सोलह सोलह की संख्या में रखकर उसे दूसरे सूप से ढक दें और उसे माता के निमित्त दान करने का संकल्प करें। संकल्प के लिए ये मंत्र पढ़ें, क्षीरोदार्णव संभूता लक्ष्मी चंद्र सहोदरा, यानी हे क्षीर सागर से उत्पन्न चंद्रमा की सगी बहन माता महालक्ष्मी, मैं ये सब कुछ आपके निमित्त दान कर रहा हूँ। इस प्रकार संकल्प लेकर उस सूप को वहीं रखा रहने दें। आप दीपक में ज्योति जलाकर माता महालक्ष्मी के मंत्र का जप कीजिए। मंत्र है ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्म्यै नमः। आप पूजा शुरू करने से पहले ही इस मंत्र का अपनी इच्छानुसार संख्या में संकल्प लेकर जप करिए। फिर जैसा आपने संकल्प किया है उसके हिसाब से मंत्र जप कीजिए। जप के बाद माता महालक्ष्मी की आरती कीजिए और उन्हें सफ़ेद मिठाई का भोग लगाइए। इस प्रकार पूजा आदि के बाद तारों को जल से अर्घ्य दीजिए और आरती कीजिए। इसके बाद अगर आप विवाहित हैं तो अपने जीवन साथी का हाथ पकड़कर, अन्यथा स्वयं ही तीन बार उत्तर दिशा के मुंह की ओर मुंह करके पुकारिए, हे माता महालक्ष्मी मेरे घर आ जाओ, हे माता महालक्ष्मी मेरे घर आ जाओ, हे माता महालक्ष्मी मेरे घर आ जाओ। इस प्रकार जो व्रती हैं वो अपने लिए और माता महालक्ष्मी के लिए अलग अलग थाली में भोजन निकालिए। अगर आप विवाहित हैं और अपने जोड़े में आपने जोड़े में ये व्रत किया है तो देवी माँ और अपने साथ साथ अपने जीवन साथी के लिए भी थाली में भोजन निकालिए। साथ ही हो सके तो माता महालक्ष्मी के लिए चांदी की थाली में भोजन निकाल कर रखिए। भोजन के बाद अपनी थालियां उठा लीजिए, लेकिन माता की थाली को किसी दूसरी थाली से ढककर वहीं पर रखा छोड़ दें। अगले दिन सुबह माता के लिए निकाली थाली का भोजन किसी गाय को खिला दें और सूप में रखा हुआ दान का सामान किसी लक्ष्मी मंदिर में दान कर दें। इसके अलावा सोलह गांठों वाले धागे को अपनी तिजोरी में संभाल कर रख लें। इस धागे को अपने पास रखने से आपके घर में धन धान्य की कभी कमी नहीं होगी और आपके घर की सुख समृद्धि बनी रहेगी। देखिए, यहाँ पे कुछ चीज़ें हम चर्चा करना चाहेंगे। एक बात यह है कि शास्त्र कहता है चंद्रोदय होने पर तारे को अर्घ्य देना चाहिए। अब इसको सौ पचास बार पढ़ लीजिए तो आपको याद हो जाएगा। चंद्रोदय होने पर तारे को या तारों को अर्घ्य देना चाहिए। तारा कौन है? चंद्रमा की पत्नी। सत्ताईस पत्नियां हैं चंद्रमा के, सत्ताईस नक्षत्र हैं, तारे हैं। लेकिन कब अर्घ्य देना चाहिए? जब चंद्रोदय हो जाए। तो इस महीने के इस पक्ष की इस तिथि को चंद्रोदय सामान्यतः ग्यारह बजे रात में ही होता है। अब हमारे जैसे एक जानने वाले हैं तो उनकी धर्मपत्नी शाम को ही तारों को अर्घ दे देती और सोलह स्त्रियों को बुला के भोजन कराने लगती। अब रात में ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे, दिल्ली में ग्यारह बज के बत्तीस मिनट पर चंद्रोदय है और दिखेगा वो और दस पाँच मिनट बाद, तो साढ़े ग्यारह बजे रात में आपके यहाँ खाना खाने कौन आएगा ये बताइए। हम जब तक ये व्रत करते थे तो हमारी कोशिश होती थी हम, हमारी पत्नी और माता महालक्ष्मी, ये तीन ही थाली लगावें। क्यों? रात ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे कौन किसी के यहाँ खाना खाने जाता है? लेकिन हम कहा ना, हमारे एक मित्र थे, उनकी धर्मपत्नी शाम को ही तारों को अर्घ दे करके उसके बाद हमको हमको गणित भी समझाती थी कि तारों को अर्घ देना है ना, तो अब हम उनको बारहा कहा है कि चंद्रोदय होने पर, चंद्रोदय होने पर, लेकिन वो बहस करती थी, ब्राह्मण थी तो हम कुछ कह भी नहीं सकते थे। अब क्या करें? तो जो लोग सोलह स्त्रियां खिलाने के चक्कर में शाम को ही सब कुछ कर लेते हैं, तो भाई ये आपकी इच्छा है, जैसा आप करना चाहें। हम यही बता सकते हैं, हमारा अनुभव यही कहता है कि हम चंद्रोदय होने के बाद, जब चंद्रोदय हो जाए, अच्छा मज़े की बात है, अब जैसे उनके हमारे उधर मित्र की धर्मपत्नी है, वो हमको डपटती थी तो हमारी पत्नी भी हमको समझाने लगती थी, अरे भाई तारों को अर्घ देना है तो तुम चंद्रमा क्यों देख रहे हो? हम इसलिए देख रहे हैं कि शास्त्र में लिखा है चंद्रोदय होने पर तारों को अर्घ देना चाहिए, शास्त्र में यही लिखा है। और हम आज भी आपको चिल्ला चिल्ला के बता रहे हैं, व्रत की सफलता चाहिए तो चंद्रोदय होने पर ही तारों को अर्घ देकर तब खाना खाइए, ये आपको बता दूं। और दिल्ली में चंद्रोदय आज रात ग्यारह बज के बत्तीस मिनट पे है। तो ये सब ध्यान रखिए और ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। बगैर चंद्रमा के उगे हुए, चंद्रमा है ही नहीं तो आप उसकी बीवियों को क्या मतलब जो आप अर्घ दे रहे हैं, क्या मतलब है? और सोलह स्त्रियों को भोजन कराने के लिए कि सोलह स्त्रियां भोजन करेंगी तो बड़ा आनंद हो जाएगा, तो अरे तुमको भोजन माता महालक्ष्मी कराना है भाई, माता पे ध्यान दो ना, उन सोलह स्त्रियों पे आप क्यों ध्यान दे रहे हैं? अगर सोलह स्त्रियां भोजन करने रात में ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे आपके यहाँ आ सकें, उनका बहुत बहुत स्वागत, उनके चरणों में वंदना। लेकिन अगर कोई रात ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे नहीं आ सकता तो माता महालक्ष्मी पे ध्यान दो भाई, व्रत आप उनका कर रहे हो। जब चंद्रमा उदित हो जाए तब चंद्रमा सामने हो, तब आप उसकी पत्नी को अर्घ दीजिए तो चंद्रमा भी प्रसन्न होगा। बात समझ में आएगी। अब आगे बढ़ते हैं। तो ये थी आज के दिन माता महालक्ष्मी व्रत के समापन की विधि की चर्चा। इसके अलावा कुछ ऐसे खास उपाय भी हैं जिन्हें करके आप अपनी संपदा में बढ़ोतरी कर सकते हैं, अपने कामों में सफलता सुनिश्चित कर सकते हैं, स्पोर्ट्स के क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं। तो आइए चर्चा करते हैं उन खास उपायों की। अगर आप माता महालक्ष्मी की कृपा से अपनी धन संपदा में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो आज उत्तर दिशा की ओर मुंह करके कनक धारा स्तोत्र पढ़ते हुए दूध की धारा से मां लक्ष्मी का अभिषेक कीजिए। यदि आपको कनक धारा स्तोत्र याद ना हो और आपके पास उसे पढ़ने के लिए पुस्तक भी ना हो तो माता महालक्ष्मी का नाम लेते हुए उनका सुंदर ध्यान करते हुए दुग्ध धारा से लक्ष्मी जी का अभिषेक कीजिए। लेकिन अगर आपके घर में लक्ष्मी जी की ऐसी मूर्ति ना हो जिसका अभिषेक किया जा सके तो आप लक्ष्मी जी की मूर्ति के सामने एक साफ बर्तन रखिए और लक्ष्मी जी को देखते हुए इस भाव से कि आप उनका अभिषेक कर रहे हैं, उस बर्तन में दूध की धारा अर्पित कीजिए। बाद में उस थाली के दूध को तुलसी के पौधे में डाल दीजिए। इस प्रकार ये उपाय करने से माता महालक्ष्मी प्रसन्न होंगी और व्यक्ति को अपार धन संपदा की प्राप्ति होगी। अगर आप दिमागी रूप से मेहनत करने वाले कार्य करते हैं, आप कोई बिजनेस करते हैं या कंप्यूटर से रिलेटेड कोई काम करते हैं, तो अपने कामों में सफलता पाने के लिए आज देवी माँ को कमल का फूल या कोई अन्य लाल फूल चढ़ाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपको कार्यों में सफलता मिलेगी। अगर आप स्पोर्ट्स के क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आज आप देवी माँ को तेज पत्ता चढ़ाइए, साथ ही देवी को कत्था युक्त पान का भोग भी लगाइए। आज के दिन ऐसा करने से आपको स्पोर्ट्स के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। तो ये थी आज किए जाने वाले कुछ खास उपायों की चर्चा। साथ ही आपको ध्यान दिला दूं कि महालक्ष्मी व्रत की शुरुआत में हमने आपको इस व्रत के दौरान आपकी राशि के अनुसार कुछ खास चीज़ों से होम यानी हवन के बारे में बताया था और कहा था कि ऐसा करने से आपके ऊपर माता महालक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। लेकिन अगर आप महालक्ष्मी व्रत के बीते दिनों के दौरान किन्हीं कारणों से हवन न कर पाए हों तो आप आज भी अपनी राशि के अनुसार हवन करके माता महालक्ष्मी की अपार कृपा पा सकते हैं। तो आज आपको अपनी राशि के अनुसार किस चीज़ से हवन करना चाहिए, अब हम इसकी चर्चा करेंगे। मेष राशि वालों, आज आपको सफ़ेद तिल से हवन करना चाहिए। वृष राशि वालों, आपको घिसे हुए नारियल की गिरी में घी मिलाकर हवन करना चाहिए। मिथुन राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए घी से युक्त नंद्यावर्त के पुष्पों, पीली सरसों और लक्ष्मी वल्ली जिसे मेष श्रृंगी भी कहते हैं, उससे हवन करना चाहिए। अगर आपको सारी चीज़ें न मिले तो इनमें से जो भी चीज़ें मिले उनसे हवन कीजिए। कर्क राशि वालों, आज आपको काली मिर्च, जीरा और सूखे नारियल की गिरी से युक्त गुड़ और घी में पके हुए पुओं का हवन करना चाहिए। सिंह राशि वालों, आज आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए घी में मदार की लकड़ी डुबोकर हवन करना चाहिए। कन्या राशि वालों, आज आपको गुड़ मिश्रित जौ, तिल और चावल से हवन करना चाहिए। तुला राशि वालों, आज आपको दूध और चावल की खीर से हवन करना चाहिए। वृश्चिक राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज आपको घी में दूर्वा भिगोकर हवन करना चाहिए। धनु राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज आपको चावल से हवन करना चाहिए। मकर राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज आपको घी में गिलोय डुबोकर हवन करना चाहिए। कुंभ राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज आपको मधु, घी और शक्कर से युक्त बेल के फलों से हवन करना चाहिए। मीन राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए कमल के ताजे या सूखे फूलों को जल में भिगोकर हवन करना चाहिए। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं लोहारगल सूर्य कुंड के दर्शन। लोहारगल सूर्यकुंड राजस्थान के झुंझुनू जिले में स्थित है। अरावली पर्वत श्रृंखला पर सीकर से लगभग पैंतीस किलोमीटर दूर ये स्थान श्राद्ध कर्म और पिंडदान के लिए विशेष महत्व रखता है। लोहारगल का अर्थ है जहां लोहा गल जाए। ऐसी मान्यता है कि इस स्थान पर महाभारत युद्ध के पश्चात पांडवों ने स्नान किया था और यहाँ उनके सभी शस्त्र गल गए थे। ऐसी भी मान्यता है कि इसी स्थान पर भगवान परशुराम ने क्षत्रियों के वध का पश्चाताप किया था। इस स्थान पर परशुराम मंदिर, पांडव मंदिर और एक सूर्य मंदिर भी बना हुआ है। लोग दूर दूर से लोहारगल तीर्थ में अपने परिजनों का श्राद्ध और पिंडदान करने आते हैं। तो आप भी घर बैठे कीजिए इस पवित्र लोहारगल सूर्य कुंड के दर्शन। और अब बात अवॉइड ऑफ the day की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज चौबीस सितंबर आश्विन कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि है। सप्तमी तिथि में खजूर का सेवन करने की मनाही है। इस दिन किसी भी ताड़ के फल का सेवन नहीं करना चाहिए।
सप्तमी तिथि आज दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद अष्टमी तिथि लग जाएगी जो कि कल दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगी। अष्टमी तिथि में नारियल या नारियल से बनी चीज़ों का इस्तेमाल करना निषिद्ध है। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है पश्चिम। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ the day का। आज शहद लाकर अपने कमरे में नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में रखें। सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।